नमस्कार दोस्तों, मैं शालिनी आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने चैनल में। तो आप लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। हम, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। तो दोस्तों, आज जाके मतलब विश्वास हो गया कि आज मालती चौहान अब इस दुनिया में नहीं है, क्योंकि आज उनका अंतिम संस्कार हो गया। आप लोगों ने देखा वीडियो और कल का भी ब्लॉग मैंने अपलोड कर दिया था। मतलब कैसा तो लग रहा है अभी, अच्छा नहीं लग रहा। कल तो सबको मतलब विश्वास नहीं हुआ, सब लोग बोल रहे हैं अरे नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, वो सब वीडियो के लिए हो रहा है, वीडियो बनाने के लिए होता है, वीडियो में सब झूठ रहता है, कुछ भी सच नहीं रहता है। क्योंकि बहुत बार ऐसे ऐसे अफवाह आई थी, क्योंकि बहुत पहले बहुत लोगों का वीडियो मैंने देखा था, मालती चौहान का निधन हो गया ये वो, तो वो सब फेक रहता था दोस्तों, सब लोग झूठ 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 वीडियो डालते थे। तो बाद में जब, लेकिन जब सच में कल का वीडियो भी देखा हम लोगों ने, और आज जब दोस्तों मतलब अंतिम संस्कार हो गया तो मतलब कलेजा दहल गया एकदम। बच्चे को देख के ना ऐसा रोना आया आज ना कि पूछो मत। मेरा तो मन ही नहीं लग रहा है और ना मुझे कुछ काम करने का भी मन नहीं हो रहा है सुबह से। इतना मतलब दुख हुआ। बताइए, इतना छोटा बच्चा अपनी माँ को आग दिया, उसको पता भी नहीं है कि क्या होता है, कैसे मम्मा मम्मा कर कर रहा था। गोरखपुरिया भाभी देखो वीडियो बनाई थी, गोदी में ली थी, मम्मा मम्मा कर रहा था, उसको क्या पता उसकी मम्मा कहाँ चली गई उसको छोड़ के। जो होना नहीं चाहिए था, जो भी हुआ बहुत गलत हुआ, अच्छा नहीं हुआ दोस्तों, क्या कर सकते हैं। लेकिन तो आज उस बच्चे को देख के ना बहुत दया आ रही है, क्या होगा उस बच्चे का, से मम्मा मम्मा करके रो रहा है। दोस्तों माँ की जगह ना इस दुनिया में सच बातें कोई नहीं ले सकता। इतना बताइए, घर इतना अच्छा खासा घर था, इतना अच्छी खासी फैमिली थी, खुशी खुशी सब रह रहे थे। पता नहीं कौन सा ऐसा नज़र लगा, कौन आया उस उसके ज़िंदगी में कि ऐसा तहस नहस घर पूरा सत्यानाश कर दिया। और जिसके वजह से ये हुआ है वो लड़की को, उसको भी आगे लाओ ना, उसको क्यों नहीं सब लोग आगे ला रहे हैं, उसको क्यों छुपा के रखा हुआ है भैया, उसको लाओ, पूरा घर बर्बाद कर दिया, जान चली गई किसी की, बच्चा अनाथ हो गया। हाँ, और विष्णु राज को क्या मिला, वो भी तो जेल में जाके बैठा है, उसको क्या मिला। अब उसको उम्र कैद होनी चाहिए तब न्याय मिलेगा मालती को, ऐसे नहीं। क्योंकि जब एक दोस्तों ना खरोच लगती है ना बदन में तो कितना दर्द होता है आप लोग को पता है। उसको तो जान ली गई, किस तरह से उसका जान निकला होगा वो तो वही जान सकती है, जिसके ऊपर बीतता है वही जानता है। आज देखिए उसको भी उम्र कैद होनी चाहिए, उसको उसको मरना भी नहीं चाहिए, उसको फांसी भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि एक बार में उस फांसी हो जाएगी तो एक बार में जान निकल जाएगा। नहीं, उसको उम्र कैद होनी चाहिए, जबकि जब तक वो जिए उसको याद आए कि मैंने किया क्या है, उसको भी याद आनी चाहिए, उसको छोड़ना नहीं चाहिए कि उसको ऐसा होना चाहिए प्रशासन, ऐसा उसको करना चाहिए ना कि उसको भी याद आए कि आज मैंने क्या गलत किया, उसको ज़िंदगी भर वो तड़प तड़प के लिए मौत मांगे ना, उसको मौत नहीं मिलनी चाहिए दोस्तों। ऐसा होना ही चाहिए, यही न्याय होगा मालती के साथ। जब तक जिए और तब तक याद करे कि मैंने क्या किया था। अरे इतना अच्छा खासा तुम्हारा बच्चा था, इतना छोटा सा तुम्हारा हंसती खा खेलती तुम्हारी ज़िंदगी थी। हाँ अच्छा खासा कमा खा रहे थे तुम, दुनिया में तुम्हारा नाम हो गया था, तुमको दुनिया जान रही थी। विष्णु राज Malti Chauhan, कौन है भैया विष्णु राज Malti Chauhan? मैं दिन भर सभी लोग तुम्हारे वीडियो का इंतज़ार करते थे, ठीक है? मैं मैं आती थी ना ड्यूटी से अपने तो मैं देखती रहती, आज इनका कौन सा नया वीडियो आएगा, कौन सा ब्लॉग आएगा, देखूँगी मैं। मैं सबका वीडियो देखती हूँ गोरखपुर में, जितने लोग भी बड़े बड़े यूट्यूबर हैं, सबका मैं वीडियो देखती हूँ। तो एक रहता है कि देखना है, भाभी का वीडियो देखती हूँ, सबका मुझे बहुत अच्छा लगता है सबका वीडियो, रजनी का, कौशल भैया का, रजनी कौशल एक ही है ना, <laughs> वो दोनों हस्बैंड वाइफ है तो उनका वीडियो और कन्हैया भैया का, शालू का, बहुत अच्छा लगता है मुझे सबका वीडियो देखने में और भाभी का वीडियो, इन मतलब सबका गोरखपुर में जितने लोग हैं ना, मैं सबका वीडियो देखती हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगता है इन लोग का वीडियो देखना। तो होता है कि घर जाऊँगी तो मैं इनका व्लॉग देखूँगी, क्योंकि वहाँ अब जहाँ काम रहता है ऑफिस में दोस्तों मोबाइल ज़्यादा यूज़ नहीं कर सकते, तो वहाँ मैं देखती नहीं थी। तो यहाँ पे आके तो भी एक बार देख ही लेती थी कौन सा वीडियो आ रहा है कैसा। तो इतना तुम्हारा नाम था, इतना दुनिया तुम्हारी फ़ैन थी, तुमको सब पहचानते थे, तुम्हारे इतना तुम्हारे यहाँ और तुम्हारे यहाँ बैठाने की तुमको जगह नहीं मिलती थी, इतने तुम्हारे यहाँ लाइन लगी रहती थी लोगों की, किस लिए? तुम्हारे नाम की वजह से। हाँ आज तुम्हारे यहाँ देखो इतनी पब्लिक आई थी उसके मरने पे, हाँ Malti Chauhan के मरने पे इतनी पब्लिक आई थी कि पैर रखने की जगह नहीं थी। और अभी जाके देखो तुम्हारे घर में ताला लगा हुआ है। अभी एक वीडियो देखा मैंने, पूरा सन्नाटा हुआ है घर। क्यों ऐसा किया तुमने? क्यों अपना ही घर अपना खा के बैठे तुम? क्यों नाश कर दिया अपना घर? अच्छी खासी चलती ज़िंदगी, तुम्हारा बच्चा अनाथ हो गया, आज किसके पास रहेगा? वो माँ माँ करके रो रहा है, दूध पीता था वो अपनी माँ का, तुमने वो तक छीन लिया उससे। थू ऐसे आदमी पे। तो ठीक है दोस्तों, अब मैं और ज़्यादा वीडियो नहीं बनाऊंगी क्योंकि मुझे थोड़ा भी अच्छा नहीं लग रहा है कुछ भी। तो आप लोग को कैसा लगा आप लोग बताइएगा कमेंट में। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। तो सब लोगों ने आज बोला भी, सब लोग भी, सब लोग यही वीडियो में बोल रहे हैं, अगर उस बार अगर ये हो गया होता, अगर सच बात है, भाभी ने भी बोला कि अगर मेरा किसी ने सपोर्ट किया होता उस समय तो आज ये दिन नहीं देखना पड़ता। तो सच बात है दोस्तों, अगर उस समय सबने भाभी का किसी ने सपोर्ट नहीं किया, भाभी चुप हो गई, नहीं तो आज ये दिन नहीं देखना पड़ता Malti Chauhan को।
आज मालती चौहान भी हमारे बीच में होती, लेकिन इतना अच्छा कलाकार, इतना जाना माना यूट्यूबर हमारे यहाँ हाथ से चला गया, हमारी यूट्यूब फैमिली थी दोस्तों। और मतलब उन्हीं लोगों का देख के हम लोग को हौसला आया, मैंने भी वीडियो बनाना चालू किया, मैंने सबको देख के कि सब लोग बना रहे हैं तो मैं भी बनाऊंगी, लेकिन मेरे अंदर भी इतनी हिम्मत नहीं थी दोस्तों कि मैं कैमरा के सामने आ सकूं और मैं वीडियो बना सकूं, लेकिन सबका देख देख के मुझे भी हिम्मत हुई, मैं भी बना रही हूँ। तो जैसे आज मतलब अच्छा नहीं लगा दोस्तों, ये जो जो होना नहीं चाहिए था, जो भी हुआ बहुत गलत हुआ, अच्छा नहीं हुआ दोस्तों, क्या कर सकते हैं। लेकिन तो आज उस बच्चे को देख के ना बहुत दया आ रही है, क्या होगा उस बच्चे का, से मम्मा मम्मा करके रो रहा है दोस्तों। माँ की जगह ना इस दुनिया में सच बातें कोई नहीं ले सकता। इतना बताइए, घर इतना अच्छा खासा घर था, इतना अच्छी खासी फैमिली थी, खुशी खुशी सब रह रहे थे, पता नहीं कौन सा ऐसा नज़र लगा, कौन आया उस उसके ज़िंदगी में कि ऐसा तहस नहस घर पूरा सत्यानाश कर दिया। और जिसके वजह से ये हुआ है वो लड़की को, उसको भी आगे लाओ ना, उसको क्यों नहीं सब लोग आगे ला रहे हैं, उसको क्यों छुपा के रखा हुआ है भैया, उसको लाओ, पूरा घर बर्बाद कर दिया, जान चली गई किसी की, बच्चा अनाथ हो गया। हाँ, और विष्णु राज को क्या मिला, वो भी तो जेल में जाके बैठा है, उसको क्या मिला? अब उसको उम्र कैद होनी चाहिए तब न्याय मिलेगा मालती को, ऐसे नहीं, क्योंकि जब एक दोस्तों ना खरोच लगती है ना बदन में तो कितना दर्द होता है आप लोग को पता है, उसको तो जान ली गई, किस तरह से उसका जान निकला होगा वो तो वही जान सकती है, जिसके ऊपर बीतता है वही जानता है। आज देखिए उसको भी उम्र कैद होनी चाहिए, उसको उसको मरना भी नहीं चाहिए, उसको फांसी भी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि एक बार में उस फांसी हो जाएगी तो एक बार में जान निकल जाएगा, नहीं, उसको उम्र कैद होनी चाहिए, जबकि जब तक वो जिए उसको याद आए कि मैंने किया क्या है, उसको भी याद आनी चाहिए, उसको छोड़ना नहीं चाहिए कि उसको ऐसा होना चाहिए, प्रशासन ऐसा उसको करना चाहिए ना कि उसको भी याद आए कि आज मैंने क्या गलत किया, उसको ज़िंदगी भर वो तड़प तड़प के लिए मौत मांगे ना, उसको मौत नहीं मिलनी चाहिए दोस्तों, ऐसा होना ही चाहिए, यही न्याय होगा मालती के साथ। जब तक जिए और तब तक याद करे कि मैंने क्या किया था। अरे इतना अच्छा खासा तुम्हारा बच्चा था, इतना छोटा सा तुम्हारा हंसती खा खेलती तुम्हारी ज़िंदगी थी, हाँ, अच्छा खासा कमा खा रहे थे तुम, दुनिया में तुम्हारा नाम हो गया था, तुमको दुनिया जान रही थी। विष्णु राज मालती चौहान कौन है भैया? विष्णु राज मालती चौहान। मैं दिन भर सभी लोग तुम्हारे वीडियो का इंतज़ार करते थे, ठीक है। मैं मैं आती थी ना ड्यूटी से अपने, तो मैं देखती रहती आज इनका कौन सा नया वीडियो आएगा, कौन सा ब्लॉग आएगा, देखूंगी मैं। मैं सबका वीडियो देखती हूँ गोरखपुर में जितने लोग भी बड़े बड़े यूट्यूबर हैं सबका मैं वीडियो देखती हूँ। तो एक रहता है कि देखना है, भाभी का वीडियो देखती हूँ, सबका मुझे बहुत अच्छा लगता है सबका वीडियो, रजनी का, कौशल भैया का, रजनी कौशल एक ही है ना, <laughs> वो दोनों हस्बैंड वाइफ है, तो उनका वीडियो, और कन्हैया भैया का, शालू का। बहुत अच्छा लगता है मुझे सबका वीडियो देखने में और भाभी का वीडियो, इन मतलब सबका गोरखपुर में जितने लोग हैं ना, मैं सबका वीडियो देखती हूँ। तो मुझे बहुत अच्छा लगता है इन लोग का वीडियो देखना। तो होता है कि घर जाऊँगी तो मैं इनका व्लॉग देखूँगी, क्योंकि वहाँ अब जहाँ काम रहता है ऑफिस में दोस्तों मोबाइल ज़्यादा यूज़ नहीं कर सकते, तो वहाँ मैं देखती नहीं थी। तो यहाँ पे आके तो भी एक बार देख ही लेती थी कौन सा वीडियो आ रहा है कैसा। तो इतना तुम्हारा नाम था, इतना दुनिया तुम्हारी फ़ैन थी, तुमको सब पहचानते थे, तुम्हारे इतना तुम्हारे यहाँ और तुम्हारे यहाँ बैठाने की तुमको जगह नहीं मिलती थी, इतने तुम्हारे यहाँ लाइन लगी रहती थी लोगों की, किस लिए? तुम्हारे नाम की वजह से। हाँ आज तुम्हारे यहाँ देखो इतनी पब्लिक आई थी उसके मरने पे, हाँ Malti Chauhan के मरने पे इतनी पब्लिक आई थी कि पैर रखने की जगह नहीं थी। और अभी जाके देखो तुम्हारे घर में ताला लगा हुआ है। अभी एक वीडियो देखा मैंने, पूरा सन्नाटा हुआ है घर। क्यों ऐसा किया तुमने? क्यों अपना ही घर अपना खा के बैठे तुम? क्यों नाश कर दिया अपना घर? अच्छी खासी चलती ज़िंदगी, तुम्हारा बच्चा अनाथ हो गया, आज किसके पास रहेगा? वो माँ माँ करके रो रहा है, दूध पीता था वो अपनी माँ का, तुमने वो तक छीन लिया उससे। थू ऐसे आदमी पे। तो ठीक है दोस्तों, अब मैं और ज़्यादा वीडियो नहीं बनाऊंगी क्योंकि मुझे थोड़ा भी अच्छा नहीं लग रहा है कुछ भी। तो आप लोग को कैसा लगा आप लोग बताइएगा कमेंट में। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों। तो सब लोगों ने आज बोला भी, सब लोग भी, सब लोग यही वीडियो में बोल रहे हैं, अगर उस बार अगर ये हो गया होता, अगर सच बात है, भाभी ने भी बोला कि अगर मेरा किसी ने सपोर्ट किया होता उस समय तो आज ये दिन नहीं देखना पड़ता। तो सच बात है दोस्तों, अगर उस समय सबने भाभी का किसी ने सपोर्ट नहीं किया, भाभी चुप हो गई, नहीं तो आज ये दिन नहीं देखना पड़ता Malti Chauhan को। आज Malti Chauhan भी हमारे बीच में होती, लेकिन इतना अच्छा कलाकार, इतना जाना माना यूट्यूबर हमारे यहाँ हाथ से चला गया। हमारी यूट्यूब फैमिली थी दोस्तों, और मतलब उन्हीं लोगों का देख के हम लोग को हौसला आया। मैंने भी वीडियो बनाना चालू किया, मैंने सबको देख के कि सब लोग बना रहे हैं तो मैं भी बनाऊंगी, लेकिन मेरे अंदर भी इतनी हिम्मत नहीं थी दोस्तों कि मैं कैमरा के सामने आ सकूं और मैं वीडियो बना सकूं। लेकिन सबका देख देख के मुझे भी हिम्मत हुई, मैं भी बना रही हूँ। तो जैसे आज मतलब अच्छा नहीं लगा दोस्तों, ये जो भी।